हलो फ्रेंड्स, केरियर वर्ड में आपका स्वागत है जैसा कि हमने पिछले बीडियो में चर्चा की थी कि हम आपके लिए इसी तरह से बीडियो लाते रहेंगे आपको केवल ओ केवल हमारे चैनल को सब्स्राइब करना है और सब्स्राइब करना है जिसके माध्यम से हम आपको इसी तरह से बीडियो प्रोवाइड कराते रहें हमारा मेन उद्देश है इस बीडियो के माध्यम से आप तक वो यहाँ पर चीजें पहुँचें जो की बहुत महत्पूर्ण है परिक्षा के लिए जैसा की आज एक बहुत एहम मुद्दा है अर्थविवस्था में कि सार्डिनिक छेतर की बैंकें अर्था सरकारी छेतरों का बिले और बिले तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत सारे प्रिश्ण बनने की गुंजाइस हुठी है कि सरकारी बैंको का बिले सफल होगा या असफल होगा यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सरकारी बैंको का बिले पहली बार किया गया है कई बार किया गया है और रिजल्ट के रूप में अगर देखा जाए तो अकसर ही सरकारी बैंको के बिले में सफलता मिली है और अगर सफलता मिली है तो इसी को ध्यान में रखकर फिर से यहाँ पर बिले की प्रिक्रिया की जा रही है और इस बिले की प्रिक्रिया के अंतरगत आज सार्जनिक छेतर की बैंकों की संख्या बारा रह गई है इसे संबंधित प्रिश्चने जो आगामी इंटर्विव है UPPCS का, उससे विध्यारतियों से पूछे जा सकते हैं, तो विध्यारतियों को यहाँ पर ध्यान रखना है कि सरकारी बैंकों के बिले से क्या फायदे होंगे और किस तरह से वो अर्थ विवस्था में रोग अदा कर सकते हैं सरकारी बैंकों के बिले आप लोगों को एक तरह से इसी तरह से हम वीडियो प्रोवाइड कराएंगे आपको केवल ओ केवल हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना है और सबस्क्राइब करके ज़ादा से ज़ादा एक तरह से आप तक जानकारी पहुँचे इसके लिए आपको बैल आइकाउन भी दवाना है तो सुरू करते हैं सरकारी बैंकों के बिले की आवशकता क्यों यहाँ पर हम सरकारी बैंकों की बिले की अगर बात करें तो सबसे बड़ी बात है यहाँ पर कि हमारी बित्र मंत्री यहाँ पर सरकारी बैंकों की बिले की घुशना के पश्चात एक अन्य घुशना भी करती है कि बिले करने के पश्चात भी हम यहाँ पर करमचारियों की संख्या और यहाँ पर करमचारियों पर कोई प्रभाव नहीं डालेंगे और इसी बात को ध्यान में रखकर हमने कुछ बिंदू तयार किये हैं कि सरकारी बैंकों के बिले से क्या होगा अगर हम देखें तो सरकारी बैंकों के बिले के संदर में तो बैंक जो है वो अंतरास्टिय पृतिसपरधा में खड़े हो सकेंगे और बैंक अंतरास्टी प्रतिस परधा में खड़े हो सकेंगे क्योंकि बैंकों का बिस्तार होगा छेत्रिय रूप से और छेत्रिय रूप से बिस्तार होगा और बैंकों की कैपिटल भी बढ़ेगी और अगर बैंकों की capital बढ़ती है तो ऐसी conditions में उनका जो capital base अगर मजबूत होगा तो वो एक तरह से क्या है कि अंतरास्टी इस तर पर अपनी सेवाई प्रदान करने में सक्षम हो सकेंगे basically दूसरा सबसे बड़ी बात है कि बैंकों का जो रख रखाओ है उसका खर्चा भी कम होगा उसका खर्चा इस रूप में समझेंगे कि बैंकों की एक operational cost होती है और बैंकों की जब operational cost होती है और उसके अलावा यहाँ पर हर बैंकों में यहाँ पर cmd, md जैसे position हुआ करती थी किया जा सकता है और भविस में इन position को कम किया जा सकता है अर्था बैंकों की जो basis एक तरह से अगर देखा जाए मजदूरी लागत वो यहाँ पर कमाएगी क्योंकि इनके payment एक तरह से बहुत जादा हुआ करते हैं दूसरी सबसे बड़ी बात है यहाँ पर क्या कि बैंकों के बिले के पश्यात NPA के संदर में भी बैंकों की इस्थती में भविस में सुधार हो सकता है क्योंकि जोखिम प्रवंदन में सुधार करेंगी बैंक और अगर जोखिम प्रवंदन में बैंके सुधार करेंगी क्योंकि बैंकों को अब high lending requirement को अपनाना पड़ेगा basically और अगर यहाँ पर सारी जाज पड़ताल करके यहाँ पर लोन देती हैं तो ऐसी conditions में यहाँ पर बैंकों का जो NPA है उसमें सुधार होगा सबसे बड़ी बात है कि बैंकों की साख में बृद्धी होगी क्योंकि बैंके की अपनी एक पहचान बढ़ेगी और बैंकों की जब पहचान बढ़ेगी तो इससे नए ग्रहक उन्हें मिल सुकेंगे और अगर नए ग्रहक उन्हें मिलते हैं तो ऐसी कंडिशन्स में उन्हें बैंकिंग छेतर में तकनी की बिस्तार करना होगा और अगर बैंकिंग छेतर में वो तकनी की बिस्तार करते हैं तो निश्चित तोर पर यहाँ पर क्या होगा कि बैंकिंग की साख में ब्रिद्धी होगी और बैंकों के जुडाओ के फल्सरूप यहाँ पर बैंकों का जो प्रॉफिट है वो भी एक तरह से बढ़ेगा बिसिकली सबसे बड़ी बात है यहाँ पर क्या कि बैंकों में इस तकनी की बिस्तार से भी बहुत से फायदे होंगे सबसे बड़ी बात है यहाँ पर क्या कि बैंकों में ग्रहकों का एक तरह से बिस्वास बढ़ता जाएगा और बैंकों में अगर ग्रहकों का बिस्तार बढ़ेगा तो बैंकिंग सेक्टर मजबूत होगा और अगर बैंकिंग सेक्टर मजबूत होगा तो इससे आर्थ बिवस्था भी मजबूत होते हुए दिखाई देगी यहां पर दूसरा अगर देखा जाए तो बैंकों का अगर तकनी की बिस्तार होता है तो तकनी की बिस्तार से कहीं न कहीं उसकी भोगोलिक पहुच बढ़ती जाएगी बैंकों की और बैंकों की अगर भोगोलिक पहुच बढ़ती जाएगी तो ऐसी कंडिशन्स में यहाँ पर जो समावेशी विकास की यहाँ पर संकल्पना है उसको भी एक तरह से सफल किया जा सकता है भविस में बेसिकली बैंकों के इस सेक्टर के बिस्तार से दूसरी सबसे बड़ी बात है कि भौगोलिक बिस्तार से जो बैंकों में अभी तक छोटी छोटी बचते नहीं आ रही थी बैंकों में वो छोटी छोटी बचतें आएंगी क्योंकि बैंक के ग्रामीर छेतरों में उन छेतरों में पहुँच बना लेंगी जहां पर बैंकिंग विवस्था अभी नहीं है और बैंकिंग विवस्था अगर नहीं है तो ऐसी कंडिशन्स में बैंकों में छोटी बच्टों यहाँ पर आएंगी उसके कारण से यहाँ पर उन छोटी बच्टों को भी अर्थ विवस्था में लगाया जा सकता है यह एक सबसे वड़ा फाइदा यहाँ पर होगा इस छोटी बच्टों से बैंकों की पूझी में भी बिस्तार होगा और बैंकों की पूझी में बिस्तार होगा सबसे बड़ी बात है कि बैंकों की अगर पूझी बढ़ेगी तो बैंकें जो अल्पकाल के लिए उधार लिया करती थी या एक रात्र के लिए उधार लिया करती थी उससे एक तरह से बैंकें बचेंगी और उससे बैंकें बचेंगी क्योंकि बैंकों के पास परियाप्त पूंजी होगी और बैंकों के पास अगर परियाप्त पूंजी होगी तो निश्चित तोर पर यहाँ पर क्या है कि ये उधारी की जो संकल्पनाई हैं एक रात की उधारी उन सारी की सारी संकल्पनाओं से बैंक बस सकेगी और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर क्या कि RBI अपनी मौद्रिक नीती को प्रभावी धंक से लागू कर सकता है जादा बैंकें पर नियंतर्ण करना यहाँ पर RBI के लिए मुश्किल तो नहीं कहेंगे लेकिन आसान भी नहीं था और ऐसी कंडिसन्स में अब बैंकों की संख्या अगर कम होगी तो निश्यत तोर पर क्या होगा कि बैंकें अपको अपनी मौद्रिक नीती RBI यहाँ पर भावी धंक से लागू कर पाएगा यह एक सबसे बड़ी बात दूसरी सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि सरकार के पास भी अब लार्जल कैपिटल बेस होगा और सरकार के पास अब लार्जल capital base होगा और दूसरी यहाँ पर एक बात और है कि यहाँ पर बैंकों के जो अंतरास्टे मानक हैं जैसे basal norms उनको अपनाने में एक तरह से परेशानी नहीं आएगी क्योंकि उनके पास capital base होगा और capital base होगा तो सरकार को पूझी की जो विवस्था भविस में एक तरह से करनी पड़ रही थी उससे निश्यत तोर पर आगे चल के बैंक यहाँ पर बस सकेंगे और सरकार भी एक तरह से उससे बचेगी और ऐसी conditions में सरकार के उपर जो extra दायत होने वाला था उससे भविस में एक तरह से क्या होगा कि संभावनाएं कम होगे और ऐसी conditions में अगर देखा जाए तो बैंकों का एक तरह से मर्जर कहीं न कहीं भारती अर्थविवस्था को बढ़ाने का काम करेगा हम इसी तरह से आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे और वीडियो लाते रहेंगे जिसमें हम चर्चा करते रहेंगे छोटे छोटे इशू और आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है आज केवल बैंकों के मर्जर की बात की है आगे चल कर हम कुछ ऐसे ही वीडियो लेकर आएंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद